नमस्कार, मैं हूं satyapal और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080। आज ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि और दिन मंगलवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 16 मई सन 2023। आइए सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं दिन भर की सुर्खियों पर। Haryana में 16 मई की रात से बदलेगा मौसम, 18 को रहेगा पश्चिमी विक्षोभ का असर, गरज चमक और धूल भरी आंधी के साथ बूंदाबांदी के आसार, बताएंगे मौसम अपडेट Haryana का। हिसार में किसानों ने धरना देकर फूंका पुतला, सरसों की खरीद दोबारा शुरू करने की रखी मांग, बीमा क्लेम को लेकर भी जताया रोष। Haryana में बारहवीं का रिजल्ट इक्यासी दशमलव छह पाँच परसेंट रहा। भिवानी की नैन्सी टॉपर, पहले तीन स्थान पर पांच छात्राएं रही। लड़कियों का रिजल्ट लड़कों से दस प्रतिशत अधिक रहा। Haryana और राजस्थान की कुछ मंडियों से हमें सरसों के ताजा भाव प्राप्त हुए हैं, बताएंगे पूरी अपडेट। Haryana में दस दिन तक हो सरसों की खरीद, भिवानी में बोली किरण चौधरी, किसानों को मिले एमएसपी के दाम। और अब खबरें विस्तार से। Haryana में 18 मई को एक बार फिर से मौसम में बड़ा बदलाव आने की संभावना है। 18 मई को पूरे प्रदेश के लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। कुछ जिलों में जहां तेज धूल भरी आंधी आएगी, वहीं कुछ जिलों में गरज और चमक के साथ हल्की से मध्यम स्तर की बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम का यह बदलाव प्रदेश के सभी जिलों में दिखाई देगा। आईएमडी चंडीगढ़ की ओर से जारी मौसम चेतावनी बुलेटिन में बताया गया है कि अगले पाँच दिनों में Haryana में अधिकतम तापमान में कोई बदलाव नहीं होने की संभावना है। गर्मी लोगों को ऐसे ही सताती रहेगी। हालांकि सोलह व सत्रह मई को प्रदेश में मौसम सामान्य रहेगा। इस दौरान पच्चीस से पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से सतही हवाएं चलेंगी। बीच बीच में आंशिक बादलवाई तथा कहीं कहीं पर गरज व चमक के साथ छिटपुट बूंदाबांदी या फिर हल्की बारिश होने की संभावना जताई गई है। पश्चिमी विक्षोभ के आंशिक प्रभाव से राज्य में सोलह मई दोपहर बाद मौसम में बदलाव होने व धूल भरी हवाएं चलने की संभावना है। उन्नीस मई से फिर से मौसम आमतौर पर खुश्क व गर्म होने से दिन के तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना बन रही है। Haryana के नारनौल में ऑल इंडिया किसान खेत मजदूर संगठन ने सरसों की खरीद को पंद्रह दिन और बढ़ाने की मांग को लेकर सोमवार को मुख्यमंत्री के नाम एक ज्ञापन प्रशासन को सौंपा गया। प्रतिनिधिमंडल ने डीसी ऑफिस में सहायक अधीक्षक को मांग पत्र सौंपा। ज्ञापन में कहा गया है कि सरसों इलाके की मुख्य नगद फसल है। ग्यारह व बारह मई को दो दिन के लिए इसकी बिक्री खोली गई। इतने कम समय में किसान अपनी फसल को मंडियों में नहीं बेच पाए। ज्ञापन में कहा गया कि सरकार किसानों से किए गए अपने वादे को निभाए, जिसमें सरकार ने किसानों की रबी फसलों सरसों व गेहूं का एक एक दाना खरीदने की बात कही गई थी। साथ ही ज्ञापन में कहा गया कि किसानों की बेमौसम की बारिश व ओलावृष्टि से हुए नुकसान की भरपाई के लिए मुआवजा की घोषणा भी अभी पूरी नहीं हुई है। ज्ञापन में कहा गया है कि किसानों के लिए मंडियों में आवश्यक बुनियादी सुविधाओं का नितांत अभाव है। किसान मंडियों में इंतजार में भूखा प्यासा बैठा है, जिसकी कोई सुध लेने वाला नहीं है।
Haryana में एचसीएस एवं एलाइड सर्विस की प्रारंभिक परीक्षा 21 मई को होगी। प्रदेश के मुख्य सचिव संजीव कौशल ने कहा कि परीक्षा का आयोजन पारदर्शी एवं समुचित ढंग से करवाने के लिए व्यापक स्तर पर पुख्ता प्रबंध किए जाएं। परीक्षा केंद्रों के आसपास धारा 144 लगाकर कोचिंग सेंटर एवं फोटोस्टेट दुकानें भी बंद रहे। परीक्षा 21 मई को दो शिफ्टों में आयोजित की जाएगी। सुबह के सत्र में बात करें तो 10 से 12 बजे तक सामान्य अध्ययन तथा सायंकालीन सत्र में तीन बजे से लेकर पाँच बजे तक सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। Haryana में 2024 के लोकसभा और विधानसभा चुनाव से पहले जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी ने एनआरआई दांव खेला है। जेजेपी प्रवासी हरियाणवियों को रिझाने के लिए हेल्पलाइन शुरू करेगी। साथ ही राज्य में उनके हितों की रक्षा के लिए पार्टी में एक प्रकोष्ठ का भी गठन किया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया के मेलबर्न शहर में जेजेपी के कार्यक्रम के दौरान पार्टी के प्रधान महासचिव दिग्विजय चौटाला ने ये ऐलान किया। उन्होंने कार्यक्रम के दौरान कहा कि वह Haryana पहुंचकर इस विषय पर राष्ट्रीय अध्यक्ष अजय चौटाला से चर्चा कर जल्द ही गठन की प्रक्रिया शुरू करेंगे। दिग्विजय चौटाला ने प्रवासी हरियाणवियों से आह्वान किया कि वह अपने राज्य Haryana को विकास की ओर अग्रसर करें। Haryana में बीजेपी जेजेपी गठबंधन पर चल रही तकरार के बीच मुख्यमंत्री मनोहर लाल के बाद अब डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला दिल्ली दौरे पर पहुंच गए हैं। इस दौरान दुष्यंत ने दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की। दोनों के बीच हुई इस अहम मुलाकात में Haryana में 2024 में होने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर चर्चा हुई। साथ ही इन चुनाव में दोनों दलों के बीच के गठबंधन का क्या होगा, इस पर भी मंथन हुआ। हालांकि अभी तक इसको लेकर कोई भी आधिकारिक बयान सामने नहीं आया है, लेकिन सियासी गलियारों में चर्चाएं खूब है। दिल्ली दौरे के दौरान डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला की केंद्रीय मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात की चर्चा है। Haryana सरकार ने अंडर ग्रेजुएट यानी यूजी पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए पांच अंकों की राष्ट्रीय सेवा योजना यानी एनएसएस मेरिट सर्टिफिकेट वेटेज को बहाल करने का फैसला किया है। राज्य के सभी सरकारी व निजी विश्वविद्यालयों और Haryana केंद्रीय विश्वविद्यालय यानी सीयूएच को आने वाले शैक्षणिक सत्र से एडमिशन में निर्णय को लागू करने के लिए कहा गया है। प्रदेश में बारहवीं कक्षा के साठ हजार से अधिक छात्रों को हर साल एनएसएस में योग्यता प्रमाण पत्र मिलता है, इसलिए बहाली से इन सभी छात्रों को लाभ पहुंचेगा। चार साल पहले वेटेज बंद कर दिया गया था। Haryana board of school education यानी एचबीएसई ने सोमवार को बारहवीं का रिजल्ट जारी कर दिया। इस बार रिजल्ट इक्यासी दशमलव छह पाँच प्रतिशत रहा। इसमें लड़कियों का पास प्रतिशत की बात करें तो सतासी दशमलव एक एक, तो वहीं लड़कों का पास प्रतिशत छिहत्तर दशमलव चार तीन प्रतिशत रहा। बोर्ड अध्यक्ष ने बताया कि भिवानी की सिवानी मंडी की नैन्सी ने तीनों संकायों में प्रदेश में ओवरऑल टॉप किया है। सिवानी मंडी के नवभारत सीनियर सेकेंडरी स्कूल की नैन्सी ने पाँच सौ में से चार सौ अट्ठानवे अंक प्राप्त किए हैं। नैन्सी कॉमर्स स्ट्रीम की स्टूडेंट्स है। वहीं करनाल में संत निक्का सिंह पब्लिक स्कूल की स्टूडेंट जसमीत कौर प्रदेश में दूसरे स्थान पर रही है। कॉमर्स स्ट्रीम की छात्रा जसमीत कौर ने 500 में से चार सौ सत्तानवे अंक हासिल किए। बोर्ड सचिव कृष्ण कुमार ने बताया कि परीक्षा परिणामों के आधार पर जो भी परीक्षार्थी अपने अंकों को लेकर संतुष्ट नहीं है, उनको बोर्ड अपनी उत्तर पुस्तिकाओं को पुनः जांचने अथवा पुनर्मूल्यांकन की सुविधा प्रदान करेगा। ऐसे छात्र निर्धारित शुल्क के साथ परिणाम घोषित होने की तिथि से 20 दिन तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Haryana बारहवीं रिजल्ट में रेवाड़ी टॉप पर रहा, जो कि अठासी दशमलव एक शून्य परसेंट के साथ परिणाम रहा। दूसरे स्थान पर महेंद्रगढ़ जिला और तीसरे स्थान पर जींद जिला रहा। फरीदाबाद जिला सबसे नीचे रहा।
Haryana के हिसार में फसल बीमा व सरसों की खरीद फिर से शुरू करने को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा ने सरकार का पुतला फूका। इस दौरान किसानों की कई मांगों को लेकर प्रशासन को ज्ञापन सौंपा गया। खराब फसलों का बीमा क्लेम न मिलने पर किसानों ने रोष जताया। किसान नेताओं ने बताया कि फसल बीमा खरीफ 2022 के फसल का बीमा क्लेम रिलायंस बीमा कंपनी के द्वारा अभी बीमित किसानों के खातों में नहीं आया है, जो कि फसल बीमा योजना के नियमों का उल्लंघन है। किसान नेता ने बताया कि मंडियों में सरसों की खरीद तीस अप्रैल को बंद कर दी गई, जबकि बहुत से किसानों की सरसों की फसल अभी भी घरों में पड़ी हुई है और वह अभी तक बिक नहीं पाई है। इसके अलावा जिन किसानों की फसल सरकारी एजेंसियों के द्वारा खरीदी गई है, उनकी पेमेंट भी निर्धारित समय अवधि बीतने के बावजूद अभी तक पेमेंट उनके खातों में नहीं पहुंची है। काफी किसान फसल बेचने से वंचित रह गए हैं। यदि जल्द मांगे पूरी नहीं की गई तो किसान आंदोलन की राह पकड़ेंगे। Haryana कांग्रेस के वरिष्ठ नेत्री एवं तोशाम की विधायक किरण चौधरी ने कहा कि सरकार सात जिलों में सरसों की खरीद के लिए दस दिन का समय और दे ताकि सभी किसान एमएसपी पर अपनी सरसों बेच सके। वहीं उन्होंने भाजपा जजपा गठबंधन सरकार की इक्यावन सौ रुपए बुढ़ापा पेंशन का वादा पूरा न करने की आलोचना की। किरण चौधरी ने विभिन्न राजनीतिक मुद्दों पर बोलते हुए कहा कि प्रदेश के सात जिलों में सरसों की खरीद दो दिन के लिए फिर से शुरू की गई थी, उसे दस दिन तक किया जाना चाहिए ताकि किसानों को लाभ हो सके। महेंद्रगढ़ से कांग्रेस विधायक रावदान सिंह के द्वारा मौका मिलने पर भिवानी महेंद्रगढ़ संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ने के बयान पर किरण चौधरी ने कहा कि राव दान सिंह उनके सामने चुनाव लड़ने की बात नकार चुके हैं। वे खुद उनसे गुरुग्राम सीट की सिफारिश जरूर करवा रहे हैं। उन्होंने एक बार फिर से साफ किया कि भिवानी महेंद्रगढ़ संसदीय क्षेत्र से श्रुति चौधरी चुनाव लड़ेंगे। Haryana के रोहतक में हाथ से हाथ जोड़ो कार्यक्रम के दौरान पूर्व मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि बीजेपी का Haryana में कर्नाटक से भी ज्यादा बुरा हाल होगा। Haryana में कांग्रेस कर्नाटक से भी ज्यादा बड़ी जीत दर्ज करके सरकार बनाएगी। उन्होंने कहा कि बीजेपी जेजेपी के खिलाफ आर पार की लड़ाई शुरू हो चुकी है, इसलिए वे अपने इलाके की जनता से इजाजत और आशीर्वाद लेने आए हैं। कांग्रेस बेरोजगारी, महंगाई, भ्रष्टाचार और कानून व्यवस्था जैसे मुद्दों को लेकर जनता के बीच जा रही है। उन्होंने कहा कि परिवार पहचान पत्र के नाम पर पांच लाख बुजुर्गों की पेंशन और दस लाख गरीब परिवारों के राशन कार्ड काट दिए गए हैं। प्रॉपर्टी आईडी का झमेला भी खड़ा करके शहरों में घर घर में झगड़े पैदा किए गए हैं। सरकारी नौकरियों को खत्म किया गया है, जिसकी वजह से आज एक लाख बयासी हजार पद खाली पड़े हैं, लेकिन सरकार भर्ती करने को तैयार नहीं है। कर्नाटक का मुख्यमंत्री कौन होगा, इसका ऐलान आज किया जा सकता है। कांग्रेस के तीनों ऑब्जर्वर्स सुशील कुमार शिंदे, भंवर जितेंद्र सिंह और दीपक बावरिया ने सोमवार देर शाम को अपनी रिपोर्ट कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को सौंप दी। ये तीनों कर्नाटक के विधायकों की राय लेकर दिल्ली पहुंचे थे। खड़गे आज राहुल और सोनिया गांधी से सलाह लेने के बाद सीएम के नाम पर फैसला करेंगे। इससे पहले पार्टी हाईकमान ने सीएम पद के बड़े उम्मीदवारों सिद्धारमैया और डीके शिवकुमार को दिल्ली बुलाया है। म्यांमार के तटीय इलाकों से टकराने के बाद मौका तूफान थोड़ा कमजोर पड़ गया है। हवा की रफ्तार घटकर 55 किलोमीटर प्रति घंटे की हो गई है। अब यह इसका असर भारत में क्या होगा, इसको लेकर मौसम विभाग ने एक चेतावनी जारी की है।
आईएमडी के मुताबिक मोका साइक्लोन के चलते देश के पूर्वी राज्यों त्रिपुरा, मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर में तेज बारिश हो सकती है। वहीं मध्य प्रदेश और गुजरात में हीटवेव चलने की संभावना जताई है। तूफान के चलने से अब तक छह लोगों की मौत हो चुकी है। तेज हवाओं से कई घरों की छतें तक उड़ गई है। टेलीफोन के टावर भी हवा में उड़ गए। कुछ इलाकों में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। वहीं बांग्लादेश में एयरपोर्ट बंद करना पड़ा। कोरल आइलैंड सेंट मार्टिन के डूबने का खतरा बना हुआ है। मौका तूफान आने पर बहुत तेज हवाएं चली, जिससे कई पेड़ टूटकर गिर गए। मौका तूफान को लेकर पश्चिम बंगाल में अलर्ट जारी है। यहाँ पूर्वा मेदिनीपुर और साउथ चौबीस परगना जिले में आपदा प्रबंधन हाई अलर्ट पर है। Haryana में मौजूदा समय में खेत पूरी तरह से खाली पड़े हैं। जुलाई महीने से खरीफ फसलों की बुआई शुरू होगी। वर्तमान में देश के अधिकांश राज्यों में भूजल स्तर अपने न्यूनतम स्तर पर है। इसी बीच प्रदेश सरकार ने कम पानी में धान की खेती को लेकर बड़ा फैसला लिया है। राज्य सरकार ने धान की सीधी बिजाई करने वाले किसानों को चार हजार रूपए प्रति एकड़ की सब्सिडी देने का फैसला किया है। Haryana में धान की सीधी बिजाई यानी डीएसआर तकनीक से बिजाई करने पर भी चार हजार रूपए प्रति एकड़ की सब्सिडी दी जाएगी। इस तकनीक से भूजल को ज्यादा खतरा नहीं होगा और मिट्टी की संरचना भी बेहतर होगी। इस तकनीक को अपनाने से सिंचाई के दौरान बीस प्रतिशत तक पानी की बचत होगी। अगर आप Haryana के किसान हैं और धान की सीधी बिजाई पर सब्सिडी प्राप्त करना चाहते हैं तो agri Haryana dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस सब्सिडी से संबंधित अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए किसान मेरा पानी मेरी विरासत पोर्टल या फिर अपने जिले के कृषि विभाग के कार्यालय में संपर्क करके जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। भारत सरकार ने सरसों का भाव यानी एमएसपी या यूं कहा गई न्यूनतम समर्थन मूल्य पाँच हजार चार सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल रखा है। आज हमें Haryana व राजस्थान की कुछ प्रमुख मंडियों के सरसों के ताजा भाव प्राप्त हुए हैं, जो कि इस प्रकार से हैं। बात करते हैं सबसे पहले Haryana की मंडियों से। सिरसा में सरसों का ताजा भाव रहा चार हजार सात सौ नब्बे रुपए प्रति क्विंटल। हिसार मंडी में सरसों का ताजा भाव पांच हजार रुपए प्रति क्विंटल रहा। आदमपुर मंडी की बात करें तो सरसों का ताजा भाव चार हजार नौ सौ बीस रुपए प्रति क्विंटल रहा। रेवाड़ी मंडी में सरसों का ताजा भाव चार हजार नौ सौ अस्सी रुपए प्रति क्विंटल रहा। ऐलनाबाद मंडी की बात करें तो सरसों का ताजा भाव चार हजार सात सौ अस्सी रुपए प्रति क्विंटल। वहीं राजस्थान की जयपुर मंडी की बात करें तो चार हजार छह सौ अस्सी रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। राजस्थान की श्रीगंगानगर मंडी में सरसों का ताजा भाव चार हजार आठ सौ सत्तर रुपए प्रति क्विंटल और राजस्थान की ही एक और अन्य मंडी यानी चिड़ावा मंडी की बात करें तो सरसों का ताजा भाव चिड़ावा मंडी में चार हजार नौ सौ नब्बे रुपए प्रति क्विंटल चल रहा है। हफ्ते के पहले कारोबारी दिन शेयर बाजार में तेजी देखने को मिली है। सेंसेक्स 317 अंक चढ़कर बासठ हजार तीन सौ पैंतालीस के स्तर पर बंद हुआ। निफ्टी में भी चौरासी अंकों की तेजी रही और ये अठारह हजार तीन सौ अठानवे के स्तर पर बंद हुआ। सेंसेक्स के 30 शेयरों में से 23 में तेजी और सिर्फ सात में गिरावट देखने को मिली है। वहीं आज रुपया अमेरिकी डॉलर के मुकाबले तेरह पैसे कमजोर होकर बयासी रुपए इकतीस पैसे के स्तर पर बंद हुआ। कच्चे तेल के दाम गिरकर चौहत्तर डॉलर प्रति बैरल के नीचे पहुंच गए हैं। हालांकि इसके बाद भी पेट्रोल डीजल की कीमतों में कोई बदलाव नहीं हुआ है। सराफा बाजार की बात करें तो सराफा बाजार में सोने व चांदी की कीमतों में तेजी देखने को मिली है। सराफा बाजार में बाईस कैरेट सोने की कीमत छप्पन हजार इक्यानवे रुपए हो गई है। चांदी की कीमत की बात करें तो चांदी में तेजी देखने को मिली है। ये पाँच सौ पच्चीस रुपए महंगी होकर बहत्तर हजार पाँच सौ बासठ रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए Haryana के सबसे बेहतरीन news channel C W B Hindi news. नमस्कार।